दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये है सनशाइन कंपनी का देखिए Digital Multimeter. तो मैं आपको दिखाऊंगा कि ये किस तरह का multimeter है और इसमें कौन-कौन सा फंक्शन दिया हुआ है। तो अब मैं इसे खोलता हूं और आपको दिखाता हूं। तो देखते हैं इस डब्बे के अंदर मुझे क्या-क्या चीज़ मिला है। तो इसे मैं इस तरह से खोलता हूं तो देखिए इसे निकाला तो ये है multimeter और इसके नीचे देखिए ये प्रोब है। इस प्रोब को भी मैं बाहर निकाल लेता हूँ, निकाल कर आपको दिखाता हूँ। देखिए इसकी क्वालिटी तो देखने में काफ़ी अच्छी लग रही है, ये अच्छी क्वालिटी वाला ये प्रोब है। और यहाँ पर देखिए कवर लगा हुआ है, मैं इसे निकाल कर आपको दिखाता हूँ। देखिए इस तरीके से इसे निकाल लेना है और इसे भी इस तरह से निकाल लेना है। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर जो ये multimeter है, multimeter में जो ये प्लास्टिक लगा हुआ है इसे निकाल लेता हूँ। निकालने के बाद आपको दिखाता हूँ। तो देखिए ये है मेरा Digital Multimeter. अब मैं देख लेता हूँ कि डब्बे में और क्या मुझे मिला है। तो देखिए मैं इसे निकालता हूँ तो देखिए यहाँ पर दो यूज़र मैनुअल मिलता है, एक जो है कि चाइनीज भाषा में है और एक इंग्लिश में है। तो ये वाला चाइनीज भाषा में है और ये इंग्लिश वाला है। तो इसमें जो है कि Digital Multimeter का सारा डिटेल बताया गया है, मतलब उसका सारा फंक्शन के बारे में इस यूज़र मैनुअल में बताया गया है, ठीक है। तो इसे मैं इधर रख देता हूँ और इसमें देखिए एक 9 वोल्ट का बैटरी मिल जाता है साथ में। तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है 9 वोल्ट, तो ये 9 वोल्ट का बैटरी है। इस डब्बे में अब कुछ नहीं है, मैंने सब कुछ निकाल दिया है, इसमें अब कुछ नहीं है। और यहाँ पर बैटरी लगाना है, देखिए पीछे की तरफ में बैटरी लगेगा, कहाँ पर लगेगा मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए इस जगह पर बैटरी लगेगा। तो इसके लिए सबसे पहले क्या करना होगा, यहाँ पर जो स्क्रू है इसे खोलना होगा। और जो ये बैटरी है, इस बैटरी पर देखिए प्लास्टिक चढ़ा हुआ है, तो इस प्लास्टिक को निकाल लेना होगा। तो मैं बैटरी का प्लास्टिक निकाल लेता हूँ और इसका स्क्रू खोल लेता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ। अब आपको यहाँ पर इस तरह से ऊपर की ओर उठा लेना है और इसे अपने तरफ खींच लेना है, तो ये खुल जाता है। खुल जाने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर आप देखिए यहाँ पर आपको बैटरी लगा देना है। तो मैं यहाँ पर बैटरी लगा देता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ। अब देखिए इस बैटरी को इसके अंदर इस तरह से डालकर इसे अंदर की तरफ बैठा देना है। बैठाने के बाद ये जो कवर है इसे यहाँ पर इस तरह से लगा देना है और यहाँ पर जो स्क्रू लगा हुआ था उस स्क्रू को अच्छी तरह से लगा करके टाइट कर देना है। तो देखिए मैं यहाँ पर इसे अच्छी तरह से लगाकर टाइट कर देता हूँ। ये टाइट हो चुका है। अब ये हमारा multimeter तैयार हो चुका है काम करने के लिए।
अब आप यहाँ पर देख सकते हैं ये अभी ऑफ में है ना, ऑफ में। तो मैं क्या करता हूँ, थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ। तो जूम करूँगा तो आपको सही दिखेगा, तो मैं इसे जूम कर लेता हूँ। तो देखिए आपको सही सही दिख रहा है। तो यहाँ पर देखिए ये अभी multimeter ऑफ में है, देख लीजिए, है ना। अब आप यहाँ पर देखिए एनसीबी लिखा हुआ है। अगर मैं इसे एनसीबी पर कर लेता हूँ, मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए ये एनसीबी पर आ चुका है। अगर यहाँ पर कर लेते हैं तो यहाँ से मैं एसी वोल्टेज को चेक कर सकता हूँ। मैं आपको दिखाता हूँ इसे कैसे चेक करना है। देखिए यहाँ पर ये बोर्ड है, यहाँ पर एसी लाइन आ रहा है या नहीं, ये कंफर्म करने के लिए आप एनसीबी से इसे चेक करेंगे। तो मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ। तो देखिए यहाँ पर क्या होता है, आप देख लीजिए। जब मैं multimeter को बोर्ड के सामने ले जाऊँगा तो देखिए क्या होता है। जब मैं multimeter को दूर करूँगा तो देखिए ये इंडिकेटर भी बंद हो जाता है और बीप का आवाज़ भी सुनाई नहीं देता है। जब सामने ले जाता हूँ तो फिर से वही हो जाता है। इससे ये पता चलता है कि एनसीबी द्वारा आप जो है कि एसी वोल्टेज को पता कर सकते हैं कि एसी वोल्टेज कहीं पर आ रहा है या नहीं। तो मुझे उम्मीद है कि आप एनसीबी के बारे में अच्छी तरह समझ चुके होंगे। अब आप यहाँ पर देखिए, आप यहाँ से लेकर यहाँ तक आप डीसी वोल्टेज को चेक कर सकते हैं। अब मैं multimeter को थोड़ा ऊपर कर लेता हूँ और आप यहाँ पर देखिए, यहाँ से लेकर आप यहाँ तक एसी वोल्टेज को चेक कर सकते हैं। यहाँ से लेकर के आप जो है कि यहाँ तक एसी वोल्टेज को चेक कर सकते हैं। अब आप यहाँ पर देखिए, यहाँ से लेकर यहाँ तक आप एसी एम्पेयर को चेक कर सकते हैं। अब आप यहाँ पर जो ये वाला सेक्शन देख रहे हैं, यहाँ पर आप डीसी एम्पेयर को चेक कर सकते हैं। अब आप यहाँ से लेकर यहाँ तक आप कैपेसिटर को चेक कर सकते हैं। अब आप यहाँ पर देखिए, यहाँ जो है कि कंटिन्यूटी चेक करने का ये सेक्शन है, ठीक है। अब आप यहाँ पर देखिए, यहाँ से लेकर यहाँ तक जो ये सेक्शन है, यहाँ पर आप यहाँ से लेकर यहाँ तक आप रेजिस्टेंस चेक कर सकते हैं। अब अगर आपको ये पता करना है कि आपके पास जो ट्रांजिस्टर है वो एनपीएन है या पीएनपी, तो इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर आप देख सकते हैं एच एफ ई लिखा हुआ है, यहाँ पर आपको इसे कर लेना है इस जगह पर, ठीक है। इसके बाद आपको यहाँ पर जो होल दिख रहा है ना, इसमें आपको ट्रांजिस्टर डाल डाल कर देखना पड़ता है कि ट्रांजिस्टर एनपीएन है या पीएनपी। अब मैं क्या करता हूँ, इस multimeter को ऑफ कर देता हूँ।
अब मैं आपको बताता हूं कि multimeter का जो प्रोब है उसे कहाँ लगाना है। तो देखिए यहाँ पर जो सी ओ एम लिखा हुआ है इसमें आपको ब्लैक वाला प्रोब लगाना है। तो मैं यहाँ पर आपको ब्लैक वाला प्रोब लगाकर दिखाता हूँ। ध्यान रहे कि ब्लैक वाला प्रोब जो है कॉमन में ही लगाना है। जो सी ओ एम लिखा हुआ है वो कॉमन है, कॉमन में ही लगाना है, दूसरे जगह नहीं लगाना है। लेकिन जो रेड वाला वायर है वो तीनों होल में किसी में किसी में भी लग सकता है जहां आपको काम पड़े। तो अभी फ़िलहाल मैं यहां पर लगा देता हूं, ठीक है। अपने काम के अनुसार आप किसी भी होल में लगा सकते हैं। इस multimeter में यहाँ पर इंडिकेटर दिया हुआ है, तो यहाँ पर आप ध्यान से देखिएगा। मैं क्या करता हूँ, इसे कंटिन्यूटी के रेंज में सेट कर लेता हूँ और मैं क्या करता हूँ, इसके दोनों प्रोब को टच करता हूँ। तो क्या होता है वो मैं आपको दिखाऊंगा। देखिए यहाँ पर जो दोनों प्रोब है इसे मैं टच करूँगा तो आप यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, ठीक है। तो आपको इस तरह से इंडिकेटर को देखकर ही आपको पता चल जाएगा कि आप जिस चीज़ का कंटिन्यूटी चेक कर रहे हैं वो सही है या ख़राब। दोस्तों अगर आपको ये वाला multimeter परचेज करना है तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया हूं, आप उस लिंक पर क्लिक करके आप इस multimeter को परचेज कर सकते हैं।